फिर हुई पाकिस्तानी पी-म की खुले आम बेज़ दी कैमरा ओन था, पुतीन हस रहे थे इधर मोदी मोदी हो रहा था, उधर पाक पी-म की फजियत हो रही थी पुतीन के सामने ही मदद माँग रहे थे शेवाज चरी स्टाफ खड़ा देख रहा था और उड़ रहा था पाकिस्तान का मापोर उफ ये क्या हो रहा है, पाकिस्तानी पी-म को बेज़िती का सामना करना पड़ रहा है और वो भी उस वक्त जब प्रधान मंद्री मोदी के लिए हर कोई बाहे पसार के खड़ा दिखाई दिया था अकसर अंतराश्टिये मंचों पर भारत के सामने उन्हें फजियत झेलनी पड़ रही है पाकिस्तान कब बाद आएगा? जी पाकिस्तान एक बार फिर से सुर्कियों में है इस बार पाकिस्तानी प्रधान मंद्री शरीफ को महज इयर फोन ना लगा पाने की वज़ा से अंतराश्टिये मंच पर रूसी राश्टपती पुटीन के सामने फजियत झेलनी पड़ी उजबेकिस्तान में पाकिस्तान के पी-म शरीफ की हरकत ने खुद पुटीन को हसने पर मजबूर कर दिया जिसका वीडियो सामने आ गया इतना ही नहीं सोशल मीडिया पर पाक के पी-म को ट्रोल भी किया जा रहा है दरसल रूसी राश्टपती के साथ मुलाकात के दुरान इयर फोन ना लगा पाने का वीडियो सामने आ चुका है जिसके बाद पाकिस्तान के पी-म शरीफ की खुब फजियत हो रही है खुद इमरान खान की पार्टी PTI ने भी इसका वीडियो शेयर कर दिया यानि जले पर नमक छिड़क दिया इस वीडियो में दिखाई दे रहा है कि कैसे पाक पी-म शरीफ रूसी पुदीन के सामने ट्रासलेट टूल के लिए इयर फोन लगाने के लिए संघर्श कर रहे हैं जब वो इसमें नाकाम हो जाते हैं तो मंच से ही मदद की गुहार लगाने लगते हैं दरसल S.C.O. की मीटिंग के दौरान पाकिस्तान के प्रधान मंद्री शरीफ और रूस के राश्पती पुदीन की ये मीटिंग चर रही थी और तभी का ये वीडियो बताया जा रहा है पुदीन ने रूसी में अपनी बात को रखना शुरू किया तो पाकिस्तानी प्रधान मंद्री को ऐसा एहसास हुआ कि वो कुछ समझ नहीं पा रहे हैं क्योंकि उनका ट्रांसलेटिड टूल चल ही नहीं रहा था इसके बाद वो टूल को ठीक करने और कान में लगाने की जद्व जहत करने लगे उनके कान से इयरफोन गिर जाता है इस नजारे को देखकर खुद पुटीन भी अपनी हसी को रोक नहीं पाते वीडियो में देखा जा सकता है कि इयरफोन लगाने की जद्व जहत के बीच जब पाकिस्तान के प्रधान मंत्री नाकाम हो जाते हैं तो अंग्रेजी में कहते हैं क्या कोई मेरी मदद कर सकता है इसके बाद मीटिंग हॉल में मौजूद अधिकारी उनके ट्रांसलेटिट टूल वाले इयरफोन को उनके कान में अच्छे से लगाने लगते हैं हालांकि फिर जैसे ही पुतीन बोलना शुरू करते हैं एक बार फिर से शरीफ का इयरफोन नीचे गिर जाता है इस तरह से पाक पीम को फुतीन के सामने शर्मिन की जहलनी पड़ी हालांकि इस मीटिंग में भी पाकिस्तान अपने लिए सिर्फ पैसे के जुगार में ही लगा था फुतीन के सामने बैट कर वो गिड़गिडा रहा था हाथ थे ला रहा था बेबस खड़ा था बस किसी तरह से मदद मिल जाए किसी तरह से भुकमरी से पाक को बचा लिया जाए खैर जो हुआ सो हुआ लेकिन ये वीडियो वायरल हो गया फिरो रिपोर्ट यूजवल इंडिया